हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए history and political science subject का एक और बेहतरीन टेस्ट सीरीज का वीडियो लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम देखने वाले हैं आज जो हमारा टेस्ट होने वाला है वो है हिस्ट्री एंड पॉलिटिकल साइंस का। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि हमने कुछ दिन पहले भी वीडियोस बनाए थे टेस्ट सीरीज के ऊपर, और उसमें हमने साइंस सब्जेक्ट का एंड मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का आप लोग के लिए टेस्ट कंडक्ट करवाया था, टेस्ट सीरीज कंडक्ट करवाया था। एंड उम्मीद करता हूँ कि आपने जरूर से उसको अटेम्प्ट किया है एंड वो वीडियो भी जरूर से देखा होगा जिसमें हमने काफ़ी ज़्यादा इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिए थे एंड questions paper को भी डिस्प्ले किया था। तो सेम उसी तरह आज दोस्तों हम लेकर आ गए हैं स्टैंडर्ड नाइन्थ के लिए history and political science subject का पहला सेमेस्टर का टेस्ट का यहाँ पे वीडियो, जिसमें हम आपको questions paper को रिवील करेंगे, questions paper क्या है, क्या-क्या क्वेश्चन है, कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस की बात करेंगे एंड दोस्तों किस तरह से डाउनलोड करना है वो भी हम आपको बता देंगे। ओके, तो सबसे पहली बात आप देख सकते हो यहाँ पे, अ, दैट इज, uh, स्टैंडर्ड नाइन्थ के लिए है। यहाँ पे हिस्ट्री एंड पॉलिटिकल साइंस है। ज्योग्राफी का आपको अगले दिन ही मिल जाएगा, हिस्ट्री एंड सिविक्स से खाली है ये, यानी कि पॉलिटिकल साइंस, और अलग से आपको अगले दिन ही ज्योग्राफी का भी टेस्ट सीरीज मिल जाएगा, कोई चिंता करने की बात नहीं है। पहला सेमेस्टर का टेस्ट है, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आया है हिस्ट्री एंड पॉलिटिकल साइंस का वीडियो। टोटल मार्क्स इस जो टेस्ट है इसका पंद्रह मार्क्स है। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, इसको भी देख लेते हैं। तो जनरल इंस्ट्रक्शन इस प्रकार है। टेस्ट जो है नॉर्मली हमने जितने चैप्टर्स कंप्लीट किए हुए अभी तक हिस्ट्री एंड पॉलिटिकल साइंस में उसके ऊपर दिया हुआ है। तो history one two four chapter है, one two three four and political science सिर्फ दो ही चैप्टर हमने कवर किया था, वन एंड टू। तो इसकी, इसमें से ही क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जितने भी क्वेश्चंस है कंपलसरी क्वेश्चन है। Total fifteen questions are there and each carrying one marks, ठीक है। तो इसके लिए पंद्रह क्वेश्चन के हो गए पंद्रह मार्क्स। टोटल मार्क्स आप देख सकते हो यहाँ पे फिफ्टीन मार्क्स का है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं यहाँ पे questions paper की, क्या क्या क्वेश्चन दिया हुआ है आपको एक बार हम बता देते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन है, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाए एंड questions paper भी आपको पता चल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर यही questions paper आपको डाउनलोडेड फॉर्म में चाहिए, यानी कि पीडीएफ फॉर्म में अगर चाहिए, तो आपको हमारे telegram Channel को ज्वाइन करना पड़ेगा। तो उसको ज्वाइन करने के लिए आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चैनल का लिंक मिल जाएगा। आपको बस जाना है, टेलीग्राम ओपन करना है और हमारे चैनल पे जाके ज्वाइन कर लेना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जैसे क्लिक करोगे आप वहां पे पहुंच जाओगे। तो वहां से आप पीडीएफ जो है इस पर्टिकुलर questions paper को डाउनलोड कर सकते हो। हिस्ट्री में क्या क्या क्वेश्चन है देख लेते हैं थोड़ा सा। दैट इज फर्स्ट क्वेश्चन है, choose the right options and rewrite the sentence, आपको देखने मिल जाएगा। तो first one, second, third and इसी प्रकार आप देखोगे तो लगभग ऑब्जेक्टिव टाइप के ही क्वेश्चन यहाँ पे पांच क्वेश्चन है, ठीक है। फिर सिक्स क्वेश्चन आप देखोगे शॉर्ट नोट्स है, लेकिन एक मार्क्स का एक ही क्वेश्चन है, तो आपको ये जो रिटर्न सोर्स है यानी कि शॉर्ट नोट्स जो है ये एक से दो लाइन में लिखना है, वन सेंटेंस में, वो भी ओन वर्ड्स में लिखोगे तो भी चलेगा दोस्तों। एंड खुद के हिसाब से सेल्फ असेसमेंट पेपर है, आपको पता ही, जैसे मैंने बहुत बार बोला हुआ है कि इसमें आपको लिखने के बाद खुद ही असेस करना है कि आपको पंद्रह में से कितने मार्क्स मिले एंड जितने भी मार्क्स आप स्कोर कर पा रहे होंगे वहां पे आपको मार्क्स जो है हम लोग को कमेंट करके बताना है कि हमने फिफ्टीन में से कितना मार्क्स स्कोर किया। तो फटाफट से ये चीज देख लेना। सेवेंथ क्वेश्चन गिव रीजन है, एट्थ क्वेश्चन फुल फॉर्म्स लिखने एमएनएफ के एंड एनएनसी के।
फिर हमें कुछ कंसेप्ट जो है ओन वर्ड्स में लिखना है, जैसे कि कम्युनलिज्म हो गया। फिर हमें 25 टू 30 वर्ड्स लिखना है, जो एट्थ फाइव ईयर प्लान था उसमें क्या क्या हुआ था, कुछ याद होगा आपको तो जरूर से लिख लेना, या फिर आप दोबारा से वो वीडियो देख सकते हो जिसमें हमने पढ़ाया था वो टॉपिक, एंड फिर टेस्ट कंडक्ट कर सकते हो, दे सकते हो। सिविक्स की बात करें, यानी कि जो हमारा पॉलिटिकल साइंस का पार्ट होता है, तो उसकी अगर बात करें तो choose the, uh, right answer, right option and rewrite the sentence. Same इसमें भी ऑब्जेक्टिव टाइप है, चार में से कोई एक ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। थर्टींथ क्वेश्चन जो है ट्रू और फॉल्स कंडक्ट करना है, दैट इज ये वाला है। एंड फोर्टीन क्वेश्चन भी ट्रू और फॉल्स ही है, जो कनेक्टेड है ये वाले क्वेश्चन, ठीक है। And fifteen question explain the concept है इंडियन फॉरेन पॉलिसी क्या है, उसके बारे में आपको थोड़ा सा बताना है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया रहेगा। ये है हमारे फिफ्टीन क्वेश्चन। तो आपको, अ, जितने इंस्ट्रक्शंस थे हमने दे दिए, एंड उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जल्द से जल्द इस पेपर को अटेम्प्ट करोगे। जब भी आपको टाइम मिलेगा दोस्तों फटाफट से अटेम्प्ट कर लेना। एंड दोस्तों फटाफट से इसको सॉल्व करके और हमें कमेंट करके बताना कि आपको 15 में से कितने मार्क्स हासिल हुए। दोस्तों हम लोग आपके कमेंट का वेट करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ हर एक इंस्ट्रक्शन एंड किस प्रकार आपको अटेम्प्ट करना है एंड कैसे आपको पीडीएफ को डाउनलोड करना है टेलीग्राम से, ये सब आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो आज के लिए यहीं पर मैं स्टॉप करूंगा, क्लियर हो गया होगा आपको आई गेस, ठीक है। तो अब हम चलते हैं सीधा हमारे अगले पार्ट की तरफ, यानी कि जो हम लोग का गुड बाय बोलने का टाइम आ गया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये जो वीडियो है समझ में आ गया है दोस्तों। तो फटाफट से अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। सब फटाफट अपने जितने भी फ्रेंड सर्कल है सबको फटाफट से वीडियो को शेयर कर दो। एंड दोस्तों, अ, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.